Good morning students, home science MCQ channel video series four में आप सभी का स्वागत है। होम साइंस रिसर्च मेथोलॉजी के क्वेश्चन आंसर्स आपको विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी में अत्यंत सहायक होंगे। आइए शुरू करते हैं अनुसंधान क्रियाविधि से संबंधित क्वेश्चन आंसर्स। फर्स्ट क्वेश्चन है, अनुसंधान में एक आम परीक्षा के लिए बहुत प्राथमिकता की मांग है। ऑप्शन ए विश्वसनीयता, बी उपयोगिता, सी उद्देश्य, डी उपरोक्त सभी। आपका सही answer होगा ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। सेकंड क्वेश्चन है, अनुसंधान है। ऑप्शन ए बार बार खोजना, बी किसी भी समस्या का समाधान ढूंढना, सी किसी भी समस्या की सच्चाई के लिए वैज्ञानिक तरीके से काम करना, या ऑप्शन डी उपरोक्त में से कोई भी नहीं। आपका सही answer होगा ऑप्शन सी किसी भी समस्या की सच्चाई के लिए वैज्ञानिक तरीके से काम करना। थर्ड क्वेश्चन है, क्रिया अनुसंधान का मतलब है। ऑप्शन ए एक लॉन्गिट्यूडनल रिसर्च, बी एक अनुप्रयुक्त अनुसंधान, सी एक तत्काल समस्या को हल करने के लिए शुरू की गई एक शोध, या डी सामाजिक आर्थिक उद्देश्य के साथ एक शोध। आपका सही answer होगा ऑप्शन सी एक तत्काल समस्या को हल करने के लिए शुरू की गई एक शोध एक्शन रिसर्च कहलाती है। फोर्थ क्वेश्चन है, नॉर्मल प्रोबेबिलिटी कर्व होना चाहिए। ऑप्शन ए सकारात्मक विषम, बी नकारात्मक विषम, सी लेप्टोकर्टिक विषम, या ऑप्शन डी जीरो विषम। आपका सही answer होगा ऑप्शन डी शून्य विषम। फिफ्थ क्वेश्चन है, अनुसंधान प्रक्रिया शुरू करने में निम्नलिखित में से कौन सा पहला कदम है? ऑप्शन ए समस्या का पता लगाने के लिए जानकारी के सूत्रों का पता लगाना, बी संबंधित साहित्य का सर्वेक्षण, सी समस्या की पहचान, या डी समस्या के समाधान की खोज करना। आपका सही answer होगा ऑप्शन ए समस्या का पता लगाने के लिए जानकारी के सूत्रों का पता लगाना।
सिक्स क्वेश्चन है, यदि एक शोधकर्ता यह पता लगाता है कि किस प्रशासनिक शैली से संस्थागत प्रभाव का अधिक योगदान होता है तो यह एक उदाहरण होगा। Option A basic research, B action research, C applied research या डी उपरोक्त में से कोई भी नहीं। आपका सही answer होगा option C applied research. Seventh question है, निम्न चर में से कौन सा मात्रात्मक शब्दों में व्यक्त नहीं किया जा सकता है? ऑप्शन ए सामाजिक आर्थिक स्थिति, बी वैवाहिक स्थिति, सी न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड या डी व्यावसायिक दृष्टिकोण। आपका सही answer होगा option D professional attitude. Question number eight, एक डॉक्टर डेंगू बुखार की दो दवाओं के सापेक्ष प्रभावशीलता का अध्ययन करता है, उनके शोध को वर्गीकृत किया जाएगा। ऑप्शन ए वर्णनात्मक सर्वेक्षण, बी एक्सपेरिमेंटल रिसर्च या सी केस स्टडी और लास्ट ऑप्शन है एथनोग्राफी। आपका सही answer होगा ऑप्शन बी प्रायोगिक अनुसंधान। नाइन्थ क्वेश्चन है, शब्द फिनोमेनोलॉजी की प्रक्रिया के साथ जुड़ा हुआ है। Option A qualitative research, B analysis of variance, C सह संबंधी अध्ययन, डी प्रोबेबिलिटी सैंपलिंग। आपका सही answer होगा option A qualitative research. Last tenth question है, अनुसंधान हाइपोथेसिस के निर्माण के संचालन की प्रक्रिया में इसके बाद क्या आएगा? ऑप्शन ए उद्देश्य का विवरण, ऑप्शन बी डेटा का विश्लेषण, ऑप्शन सी अनुसंधान उपकरण का चयन या option D collection of data. आपका सही answer होगा डेटा का संग्रह। Thank you students for watching my all videos. Please watch daily and do practice all questions. Channel को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आप इस चैनल के माध्यम से अपलोड होने वाले सभी लेटेस्ट वीडियोस को देख सकें और आपको उनका नोटिफिकेशन मिलता रहे। धन्यवाद।